हलो बच्छों अब हम स्टार्ट करते हैं अल्गी शुर्ण लेक्शर में हमने क्लियर कर दिया था प्लांग की विश्फान पर ऑन दिक जो किसथान भड़ा तोलांग कंडमoya कि लूबस क्तिहां ते advice finely की च्राइन पुस्थरी प्राइस प्रणाश किया हैं टिक सील डिक अब यानि के अधर कि वह साखा आधिर की वासाखा जिसके वही चीजा अधर क्या करते हैं और दो पाइको राजी इसके जो माड़र बागर ओपी यह ओपी लेंगर यह ओपी लेंगर जो थे इन्हीं को इन्हीं का जाँ था फादर आप मार्ण फाइपुलोजी यानि जो हमारे ओपी निंगर थे इरों नहीं क्या था एलगी की जो मॉडर्ण स्टार्टिंग है रिसेंट वर्थ है वो इन्हीं के दौरा की गई थी और वो भी कहां पर आप इंडिया भारत सबसे पहने इंडियों ने जिस एलगी पर काम किया था या जिस एलगी को उन्होंने किक खो जाता है पाहे क्या थी टेस्टी अलगी थी है यानि इसी उप्र जो क्या थी सथो गो पाई जाते है अब अगर भार करें के भारे में कि यानी सुभाव या लक्षण आ आक सकते हैं कि और सुभाव कैसा होता लक्षण कैसा होता सबसे पहली चीज या एक मोटे परत के समयान दिखाई लिए ऐसे अगर और दूसरी सभर्से में चीज होगी कि जो होगा मैं यह सब क्या होगी एपसेंट होगी या नी उनमें चलटना और पत्ती का क्या होगा अभाव होगा यह असपस्ट डिखाई नहीं देंगी अब जड़तरा और पत्ती जब अस्वस्क से दिखाई नहीं रहें तो इसी बेस पर जो हमारी एल्गी होती है यह क्या होती है यह दो प्रणाइब की हो जाती है तो सबसे पहले ऐसी टाइप होती है कि अगर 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 कई सेल में अपनी लाइफ कोशिकाओं में तो कई कोशिकाओं सेगर मिलकर बनी हुई हो या कई कोशिकाओं के द्वारा उसकी अगर हम बात करें अगले कारेक्टर होता है इनका जो बॉड़ी होता है यह म्यूकस से कवर्ड होता है यानि बॉड़ी कवर्ड वाई म्यूकस यानि सरीर जो क्या हो म्यूकस से ढगाओं और पिजो होता है कि म्यूकस से बॉड़ी कवर्ड कर चुकि जो होती sound इसलिए इनकी भॉर्डि को to detect क्या होगों आप जेकली होती है इनकी खासिप होती है कि यह क्या होती है पूक्र संधीक होती हैं यानी इन में 木रदर नोट्रेशन होगा वह और और फूर क्रेंग करें स६्समितर तरी के जो फ्रॉस्च युज़ करती है वो प्र्रास्स का होता है पोड़सर ब्र्स फोटेफनिस होता है इसमें एक चीज़ 더 जने वाली बात होती है कि यह कुलता है ता सेकर बट यहां क्या होता है उत्रेट्थ बट उसक्द्रेक्षक ट्रेम कि अभिच सेंट होता है अब रिम्रख टलेकर तो ग्रेना कहां पाई जाएगी ख्रेना पाई जाएगी यानी श्में बैदो फिल में बॉन्हाइब क्लोरो कि एब होता है। अब लोगी कैसे डिफेंट कि होती है यानी क्लासेज आप से डिवाइट ते वह कैसे बन गयत तो जुरुप्त और अब नवी और वोसेंसिस के लिए के ली बहुत टृट है झाल के लिए यह क्लोराविल के सिवाए और दूसरे पिए जाहिए कि इस तरीके से और बी दूसरे पिंक्मेंट ने पाई जाते हैं छूक्य लिए इन गया में रिप्रॉडक्शन होगे जनल की लिए इनल यह बख्रशन होता है यारी टाइम का होहता है या यह जिखिटेटिब भी होगा नहीं है जो कि लिख सब्सक्क्राइक झाले हैं इन तीनों टीशन on measure फार किया गया एक मर्जु और आइड्स होता है जो किंदो और और ऑडऺ करते हैं तो यह बाद करते हैं तो तौ और अधी होती है इसमें जो सेक्षोल डिपरॉक्शन होता है यह three time का होता है पहला होता है iso gamus iso gamus दूसरा होता है nisogamus और तीसरा होता है iso gamus टर्म iso-lins होता है equal यानि बराबर जब क्या हो male और female gamut की size क्या हो एक समान हो तो ऐसे क्या कहेंगे iso gamus सब युगमकी जो क्या हो मेल और फीमेल गयमिट की साइज एक समान ना हो बल्कि एक शोटा और दूसरा बड़ा हो तो इसकार को मुटना थेंगे तीसरा होता है यानि एक जो मेल और क्या हो मुवेबल हो उसकी साइड छोती होते इस्पितार क्या ठेंगे उग एबस साइड और याद जो होगा इसका हिंदी ना हो जाएगा अन्ड युगमजी अब अगर हम बात करें हैविट और हैविडेट की की एलगी का वासस्थान कहा है एलगी कहां पाया जाता है तो जो एलगी होता है यह जलसे सम्वंदित सभी स्रोतों पर पाया जाता है एविडेट हैट प्रक्रतियों वासस्थान यानि जो एलगी है वो उसका सुभाव कैसा हो और वो कहां पाया जाएगा तो सबसे पहली चीज होती है यानि ऐसा सहवाल जो कहां पाया जाए यानि जल पे पाया जाएगा फिर कोश्चन होता है कि फ्रेस वाटर जो है उसमें क्या क्या आएगे तो जितने हमारे रीबर है और है स्ट्रीम आएग यानि पाया जाते हैं पम क्या करते हैं अंक यह यहाय करते है यह संफ होता है हालोफायट्स ne या ह्यां ऐलोफाइटिक जो हैलोफायटिक होती हैं यह हमारे कपाई यह स्लाइन वाटर में पाएं कि यह ती है क्रिप्टोफाइट्स या क्रिप्टोफाइटिक LD, नाम से ही clear है कि जो cryptophytes है ये try कहाँ जाएगी, ये ऐसे area में पाया जाएगे, जहाँ क्या हो slow, और जो snow होती है, यानि बर्फ, क्यों आपका सकते हैं कि स्लो यानि बर्फ ये कहाँ होंगी, ऐसे पहाडों पर पाए जाएंगी जो पहाड क्या हो बर्फ से ढखे हो उन पहाडों पर पाए जाएंगी हमारी क्रिप्टोफाइटिक एलगी इसका बेस्ट एक्जांपन होता है पहाडों पर दिखने वाली red slow यानि जो हम पर्वत्वों पर देखते हैं लाल बर्फ वह क्या है हमारी क्रिप्टोफाइटिक फाइसी गृत की एक मेंबर होती है हमाटोकोकस नेवलिस और उसी के द्वारा ये red slow create होता है हमाटो कोकस नेवलिस इसी के द्वारा ये red slow create किया जाता है कहां ऐसे पहाडों पर जो क्या हो पूर्दियास को बर्फ से ढटे हो अगला होता है इपिफाइट्स या इपिफाइटिक एल्गी अब फिर होता है कि इपिफाइट्स क्या है तो इपिफाइट्स इपी मिस अपान उपर तो ऐसे एल्गी जो क्या हो किसी एकवाटिक प्लाइंट के ऊपर ग्रो करें विए तो इस एल्फियों क्या थाएंगे इपीफायिक यहां एक चीज एकवाटिक प्लांट क्योंकि और भी कटेगरिया है जो क्या हुती है दूसरे आर्गरेस पर ग्रो करती है अब इपिफायटिक ग्रो कर रही है लेकिन इससे क्या हो रहा है उस प्लाइट पर कोई असर नहीं हो रहा है अगली कटिक्री होती है सिंबायोटिक अब यहां जो सिंबायोटिक है यह भी दूसरे प्लाइट पर ग्रो करेगी लेकिन क्या होगा ये उसको help करेगी और बदले बे उससे भी क्या लेगी help लेगी for example इसका 10 example माने आता है लाइके अगली conditions ये भी ग्रो कर दें के डेस पर है ये होता है पैरासाइट पर जीवी आपको पताईए यानि ऐसी एल्गी जो दूसरे आइजब परणी हम और बदले में क्या करें उसे डेजिज्ड करने तो इस पर अभी यवी को क्या खाएगे ब्रासिट एल्गी अगला है इपी जो इप ये हाँ भी तो बड्रो दूसरे अगजीμ elephant उसने है और प्लांट अब क्या करेती New एक्वाटिक एडिमल्स है जलिये जंद्वों के सरीर पर क्या होगी जो हमारी इपीज़एक एल्गी होगी वो उनके सरीर पर ग्रोव करेगी इसका सबसे बेस्ट एक्जाम्पल माला जाता है वो ग्रीन एल्गा आंस दल यानि गोंगों के जो खोल होते हैं उस पर उने वाले हरे एल्गी अग्री कटेग्री जो होती है इसको हम कहते हैं इंडो जो हैं में इंडो इंडो में अदर किनर यानि शरीर के अंदर और जो इंडर यानि यह क्या होंगे एक्वाटिक एनिमल्स के बाडी के अंदर ग्रो करेंगे और क्या करेंगे उसके बाडी को हाल भी कर सकत इसका best example होता है hydra, varidus, तो इस तरीके से जो habit and habitat ये 8 हले 5 के अलगी होते हैं, जो क्या करते हैं, अपने habitat के बेस पर divide होते हैं, अपने nature के बेस पर divide दाते हैं, तो ये आपका जो habit और habitat आख अलगी है, इस तरीके से ये क्या होता है, complete होता है, ओके, thank you.